हेलो मेरी प्यारी सी फैमिली, आज TipsWorld पर मैं लेकर आई हूँ देसी karele की एक चटपटी सी और बहुत आसान सी सब्ज़ी। एक बार आप इसको मेरी तरह से बनाकर देखेंगे तो बच्चे हो या बड़े, घर पर सबको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए आपको बताती हूँ कि मैंने इसे कैसे बनाया है। इसके लिए सबसे पहले मैंने 300 ग्राम देसी karele ले लिए हैं। इनको साफ़ पानी से मैंने बहुत अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। अब इसके बाद मैंने इसके ऊपर और नीचे से थोड़ा सा चाकू की मदद से काट लिया है। फिर इसको अच्छे से खुरच लिया है। हमको इसको छीलना नहीं है, सिर्फ हल्का सा खुरचना है। अब इसके बाद मैंने इसको गोल शेप में काट लिया है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि इसको बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं काटना है, मीडियम साइज़ का ही इसको काट लीजिएगा। अब एक कढ़ाई ले लीजिए, उसमें 4 से 5 चम्मच तेल डाल दीजिए। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब आप उसमें 1 चम्मच जीरा, आधी चम्मच खड़ा धनिया डाल दीजिए। जैसे ही ये मसाले चटक जाएं तब आप उसमें 2 बड़े साइज़ के प्याज बारीक काट कर इसमें मिला दीजिए। प्याज को गुलाबी होने तक भून लीजिए। जब ये गुलाबी हो जाए तब आप इसमें देसी karele को मिला दीजिए और अच्छे से मिक्स करके ढककर 4 से 5 मिनट तक के लिए इसको पका लीजिए। अब इसके बाद ढक्कन को हटाकर इसमें 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, 1 चम्मच सौंफ पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर इसको ढककर पका लीजिए। कुछ ही मिनटों में ये पककर तैयार हो जाएगा। तब आप इसमें 1 चम्मच अमचूर पाउडर और 3 से 4 चम्मच गुड़ का पाउडर मिला दीजिए। गुड़ का पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। ये देखिए झटपट तैयार हो गई हेल्दी सी देसी karele ki sabzi. इसको आप हफ्ता भर फ्रिज में भी रखकर चला सकते हैं। ये हफ्ता भर तक ख़राब नहीं होगी। ऐसे ही हेल्दी सी और झटपट बनने वाली रेसिपी देखने के लिए TipsWorld चैनल से जुड़े रहिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको रोज़ नई रेसिपी देखने को मिल सके। लाइक और कमेंट करके बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.